51 शक्ती पिथास है सारे मंदिरों अपनी कुछ विशेष्टा के कारण काफी लोग प्रिया है जैसे कि आज हम कमख्या टेंपल के बारे में जानेंगे जिसे कमरुपी कहते है ये टेंपल निलाचल हिल पे बनाया गया है जो आसाम के गोहाटी सिटी में लोकेटेड है किसी पे टेंपल में शान्ती का माहूल होता है पर ये टेंपल पहाड पे होने के कारण इसके आजुबाजु का कुद्रती नजरा मन मोलेता है बक्तों ने कमख्या देवी की पूझा करने के लिए इस मंदिर को बनाया था ऐसा कहते हैं कि ये जगा भगवन की पूझा करने के सिवा काला चादु करने के लिए भी काफी लोग प्रिया है ऐसा भी कह सकते है कि काले जादू की शुरुवात यहां से ही हुई है क्योंकि इस मंदिर का पूराना हिस्ट्री देखेंगे तो काफी ऐसे प्रूफ मिलते है जिससे काला जादू का पता चलता है तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे इस मंदिर में काले चादू की शुरुवत कैसी हुई और इसमें कौन से रिचुवल्स फॉलो की जाती है लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट चानने के लिए हमारी चानल ना पूले इस मंदिर के साथ कए इंट्रेस्टिंग कहानी जूरी है ऐसा कहा चाता है कि भगवन शंकर की पतनी सती को उसके पिता नहीं जग्या में बुलाया था लेकिन उसे अपने पती से परवानगी नहीं मिले जिस कारण सती ने अपने पती से जगड़ा किया उसके बाद वो यगनमें जा सकी लेकिन ये बाद सती के पिता को पसंद नहीं आई जिस कारण उन्होंने भगवन शंकर का अपमान किया सती को अपने पती का अपमान बरदाश ना होने के कारण उसने अपने आपको आग में जला लिया उसके बाद भगवन शंकर ने अपनी पत्नी को उठा कि क्रोध में टांडव किया ऐसा कई बार सुना होगा कि भगवन शिव के टांडव से शृष्टी में विनाश होता है तो इस विनाश को रोखने के लिए भगवन विश्णु ने चक्र के इस्तमाल से सती का शरीर 108 पार्ट में काट दिया तव सती के शरीर के कुछ पार्ट इस मंदिर में गिरे जिस कारण ये मंदिर स्तरीशक्ति का प्रतीक माना जाता है ये कहानी इस मंदिर के साथ जूड़ी हुई है तो अब जानते हैं कि यहाँ पे काला जदू करने के लिए कौन से रिच्चुल्स मनाए जाते हैं ज्यादा तर इस मंदिर में काला जदू या तंतरिक पुझा नेगिटिव एनरजीज को दूर करने के लिए की जाती हैं जिसमें बहुत सारे अलगलग रिच्चुल्स किये जाते हैं और ये रिच्चुल्स मंदिर के लोगो द्वारा ही किये जाते हैं इस मंदिर में काला जादू पूछा के दोरां गोट, बफेलो जैसे चानवर को सेक्रिफाइस किया जाता है लेकिन इस मंदिर में female animal sacrifice करना strictly मना है इस जगा पे अंबु बाच्ची नाम का मिला होता है जिसमें काफी तंत्रे काते है और ये तंत्रिक देवी का मख्या के पास लोगों के लिए पूछा करते है तो ये ती का मख्या टेंबुल से जुड़ी कुछ बाते और कहानिया वैसे तो काला जादू करना बुरा माना जाता है पर इस मंदिर में लोगों के negative thoughts दूर करने के लिए और life के problem solve करने के लिए ये पूछा की जाती है इसके सिवा लोग देवी का मख्या का आशिरवाद लेने भी आते है तो अगर इससे जुड़ी आपके पास और भी कुछ चानकरी है तो हमें comment section में ज़रूर बताएं और अगर आपको हमारे ये विडियो पसंद आया होगा तो इसे like, share और subscribe ज़रूर करें